मा प्रगाम पतोवयम मा यज्या दिंद्रसो मिनह मांतस्थुर्णो अरातयह मांतस्थुर्णो अरातयह ओ पवित्र जीवन हम सभी के ये हमें वर्दान दो रस्ता सही अपना सके वेदों का हम को ज्यान दो हम में नाव गुण हो कोई हमें सद गुणों का दान दो हम काम औरों के आ सके भक्ती हमें भगवान दो शक्ती हमें भगवान दो गर्शाम, हमान दो अद्रणिय आचारे सिद्धार्थ जी जो बेंगलोड से पधारे हैं अद्रणिय पंडित जग्दीशनर वसु जी जो पानिपत से पधारे हैं मंचा सीन हमारे नेतरित्व नेतागन हमारे शेलिंद्र जी और भाई मुन्ना जी आदरनी पूरो प्रधान जी और संचालक महनुभाव हमारे मीडिया के भी साथी जो कि कुछ लोग को इसमें सेवा भाव से कारे कर रहे हैं उनका भी धन्यवाद और स्वागत करता हूँ और आप सभी विशिष्ट जन, धार्मिक बंदूओ, परिवार से पधारे हुए सभी महानुभाव, मातरी शक्ति और बच्चो सबसे पहले तो मैं आरी पतिय सभा अमेरिका की ओर से आरी समाज गांदी धाम का, सभी कारे करताओं का, सभी अधिकारियों का, सहयोगियों का धन्यवाद करता हूँ क्योंकि आपने हमारी सभा के संस्थापक को सम्मानित करने का निरने किया उनका अम्रित महुत्सव जो यहाँ पर मनाया जा रहा है क्योंकि आदर्णी ग्रीश जी पर पहला अधिकार तो आरेपती सावा अमेरिका का है क्योंकि उन्होंने उसकी स्थापना की उसको 30 से अधिक वर्षों तक अपने कुशल नेत्रित्व में उसको चलाया और उसको जिस दशा में आज है जिस उन्नती की पत पर वो अग्रसर है वहाँ पर आदर्णी ग्रीश जी ने पहुँचाया है ऐसे ग्रीश जी का सम्मान और अम्रित महुत सब आप लोग मना रहे हैं तो मैं आप सभी का सभा की ओर से बहुत-बहुत धन्यवाद जापित करता हूँ और जैसा हमने देखा भुवनेशी ने भी कहा कि आरिस समाज गांधी धाम नए-नए कॉंसेप्ट्स नए-नए प्रकल्प हमारे लिए प्रसूत करता है जिसको की हम सभी लोग आगे आने वाले लोगों के लिए अगली समाजों के लिए अगली संस्थाओं के लिए उपयोग कर सकते हैं चाहे जीवन प्रभात का विशय हो चाहे वो ये वैदिक संस्किती रक्षा रत हो विद्यारियों की स्थापना है, समाज की जो गतिविदी है, शोभा यात्रा है, कई सारे उधारन ऐसे हैं, जो आचारी बाचोन दीजी के नित्रित्व में हम सब लोग सीखते हैं और उनसे प्रेणा लेकर करके उसको आगे इंप्लिमेंट करने का प्रयास करते हैं, तो मैं आ प्रोजेक्स आप लोग ले, उसमें आपको सफलता मिले और औरों को प्रेणा भी मिले, इसके बाद जो आज का विशे है, उस विशे से पहले मैं आप सब से पूछना चाहता हूं, थोड़ा इंटरेक्टिव करने का प्रयास करेंगे, स्वर्गवासी आप में से कौन-कौन होना चाहता है, हाथ उठाएंगे, स्वर्गवासी कौन-कौन होना चाहता है, देखिए बहुत कम होना चाहते हैं, तो देखिए जो आज का विशे है, परिवार को स्वर्ग कैसे बनाएं, ये विशे है, मतलब कि हम स्वर्गवासी ही हो जाएं, अभी के अभी, यही तो हम डिसकस करना चारे है न, एक मजाक में जोक बोलते हैं कि शादी आई, शादी हुई, बहु घर आई, घर स्वर्ग बन गया और हम सब स्वर्ग वासी हो गए है, ठीक है, तो हम सब लोग विशे को अच्छे से समझते हैं, और आचारिय जी बैठी हैं, और विद्वान बैठे है मेरा विशे यह नहीं है पर experience के आधार पर कुछ points मेरे सामने आये थे तो आपके सामने रखूंगा तो स्वर्ग जो है हमारे इसी जीवन में है सुख विशेश का नाम स्वर्ग है वो सब हम लोग जानते हैं ठीक बात है के नहीं हाँ या ना स्वर्ग यहीं पर है के नहीं है यहीं है तो हमें अपने घर को स्वर्ग कैसे बनाना है वो आज का विशे है ठीक है अब परिवार कितनी जैनरेशन से बनता है कुछ बताएगा एक परिवार में कितनी generations एक साथ में हो तो परिवार बनता है उन्होंने तीन कहा आपने चार कहा तो कम से कम तीन और उससे अधिक जितनी हो सके उतना अच्छा है ठीक है कम से कम चार हो गया तो तीन से हम शुरुआत करेंगे क्योंकि दादा बेटा और पोता एक परिवार में हो तो कम से हम उतने से परिवार बनता है तो ऐसा परिवार जिसमें तीन generation साथ में हो minimum वो स्वर्ग बनने की काबिलियत रखता है और उसको कैसे स्वर्ग बनाना है उसकी चर्चा हमें करनी है जो हमें आचारिय जी और बाकी विद्वान लोग बताएंगे ठीक है इतनी बात समझ में आ गई अब जो है वाईदिक जीवन शैली जो हमें बताती है कि वाईदिक जीवन शैली के आधार पर हम परिवार को स्वर्ग बनाने का प्रयास कैसे करें इसकी चर्चा आज हम कर रहे हैं तो मेरे पास पूर्व सूशना नहीं थी कि मुझे बोलना है तो मैंने यहां बैठे बैठे 3-4 पॉइंट्स जो हमने अपने माता पिता जी से अपने नाना श्री ठाकुर्दास बत्रा जी से सीखे और उनमें कुछ को हम लोग इंप्लिमेंट करने का प्रयास करते हैं वो मैंने लिख लिया कि हम क्या क्या करने का प्रयास करते हैं जो माता जी पिताई से सीखा तो उसकी चर्चा थोड़ी सी मैं करकर के अपना स्थान ग्रहन करूँगा सबसे पहली बात संसकार संसकार से क्या भाव है कोई बताना चाहेगा संसकार किसको कहते है बताईएगा नहीं बैठे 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 जी तो संसकार का एक अर्थ जो हम लेते हैं वो 16 संसकार जो हमारे जीवन में होते हैं वो संसकार हमको इंप्रूव करने के लिए हमारे अंदर अच्छे गुणों का आधान करने के लिए डाले जाते हैं एक बार हमारा एक पर्टिकलर संसकार हो गया तदनुसार जीवन जीना मैं जो सरल मतलब समझता हूं संसकार का हर व्यक्ति का अपने धर्म का पालन करना संसकार है जैसे छोटा बच्चा है उसका धर्म है बड़ों का संबान करना विवस्तिक जीवन जीना स्वाध्याय करना सेवा करना तो यह उसका धर्म है अगर वो धर्म का पालन कर रहा है तो वो संसकारित है हम कितने हद तक धर्म के अंगरूप चलते हैं हमारी अवस्था, हमारी आयू, हमारी सिचुएशन के आधार पर हमारा क्या धर्म है यदि हम उस धर्म का पालन करते हैं तो हम संसकार के अनुसार जीवन जी रहे होते हैं एक नेता है उसका धर्म है कि वो सबको साथ लेकर के चले वो इमानदारी से कारे करे वो अपने आपको पीछे रखे और अपने समाज को आगे रखे एक पिता है उसका धर्म अलग है माता है उसका धर्म अलग है हम संसकारित हैं और संसकारों के अनुकूल जीवन जी रहे हैं क्योंकि संसकारों का तो यही मतलब बोलते हैं ना कि संसकारों का मतलब है गुणों का आधान करना आधान करने का मतलब यह है कि हमें उन गुणों के आधार पे जीवन जीना चाहिए अगर हमने अपने जीवन में 15 संसकार कर लिए लेकिन उसके अनुसार जीवन यदि नहीं जिया तो संसकार करने का लाब है या नहीं है हाँ या नहीं संसकार का लाब नहीं है तो संसकार होना एक विशे है संसकारित जीवन जीते हुए अपने आपको धर्म के पत पर आरूर करना दूसरा विशे है तो यदि हम सस्कारी जीवन जी रहे हैं तो इसका मतलब हम धर्म पर चल रहे हैं ये पहली सीड़ी है हमारे परिवार को स्वर्ग बनाने की इससे आप सब सहमत है के नहीं है है ठीक है दूसरा विशे स्वाध्याय और स्वाध्याय का मतलब स्वामी ध्यानन मोक्ष शास्त्रों का अध्ययन जिससे हमारी आत्मिक उंनति हो हम अच्छे व्यक्ति बने जिस ग्रंथों को पढ़ने से हम अच्छे व्यक्तिर बने मनुर्भव जनया दैवियम जनम जो मनुर्भव की परिभाशा है, अगर हमें वो देवत्व के गुण आते हैं जिस काम को करने से, वो मोक्ष शास्त्र है अगर कोई carrier oriented अगर हम कारे कर रहे हैं उसको अगर हम पढ़ रहे हैं, तो वो मोक्ष शास्त्र की केटिगरी में नहीं आएगा जो हमारी आत्मिक उन्नती का अधार बनता है, वो मोक्षे शास्त्र की केटेगरी में आएगा, तो ऐसे ग्रंथों का स्वाध्याय करना, स्वाध्याय करना और सुनना, उसमें तीन चीज़ आ जाएंगी, शवन, दुबार अगला बोलियें, शवन के बाद, मनन और तीसरा, न केवल सुनना प्रियाप नहीं है, सुन करके, चिन्तन करके, अपने दिमाग में निर्णे करके बिठा लेना, कि ये रस्ता है जिस पर मुझे चलना है, श्रवन से मुझे ज्यान होता है, मनन से मुझे निर्ने होता है, निति ध्यासन का मतलब यह है कि मैं अपने जीवन में उसको धारन कर रहा हूँ तो केवल सुनना, स्वाध्याय करना अप्रयाप नहीं है, स्वाध्याय करने के साथ साथ जो भी अच्छी बात को मैंने पढ़ा, सुना, उसको निरने किया और उसको अपने जिवन में प्रतिदिन धारन करना, हर समय उसको अपने साथ रखना, ये स्वाध्याय का प्रतिफल ह होगा तो पहला मैने बताया संसकार दूसरा बनाया स्वाध्याय तीसरा जो है सथसंग विध्वानों का सथसंग करने से हम कहां गलत हैं कहां ठीक हैं इसकी हमें निनृने मिलता है इसे हमें course जिसको बोलते हैं कि अगर हम जिस रस्ते पर चल रहे हैं विद्वानों के आचारियाओं के आचारियों के संग से हमें ये पता लगता है कि हमारा रास्ता ठीक है कि नहीं है तो वो सत्संग भी अगर जीवन का अंग होता है पहली बार संसकारेज जीवन दूसरा जो है तो तीनों जनरेशन अपने अपने करतव्यों का पालन करेंगे व्रिद्ध हैं तो व्रिद्धास नते ये नवदंति धर्मम व्रिद्ध जो है हमें उपर रह करके अपने हमें हमारे धर्म का निर्देश करेंगे वो व्रिद्ध हैं जो मिडल एज है उसका कारे है प्रतमे ना पॉशन करेगा वो विद्वानों की सेवा करेगा समाज में सेवा देगा यह उसका धर्म करतव्य है केवल आत्मों मुक्ही होकर के जो कारी करेगा वो अपने करतव्य का पालन नहीं कर रहा होगा क्योंकि वो ग्रिहस्त जीवन का केवल एक मात्र अंग हैं, तो हम ब्रह्मचारी हैं, तो स्वाध्याय करेंगे, अध्यान करेंगे, सेवा करेंगे, एक अच्छा जीवन व्यतीत करेंगे, ग्रिहस्ती हैं, तो समाज के कल्यान के कारेंगे, विद्वानों का सत्संग करेंगे, समाज में सेवा देंगे, इमान दारी स धनार्जन करेंगे वानप्रस्ति हैं तो वायरागे का हम लोग प्रैक्टिस करेंगे दूसरों को आगे ले करके आएंगे तो ये वानप्रस्ति का लक्षे हुआ वानप्रस्ति का धर्म हुआ और सन्यासी का धर्म ये है कि सब लोकेशना पुत्रेशना वितेशना से अलग हो जाए तो अगर परिबार में रहने वाला हर्व्यक्ति इसके अनुरूप चल करके अपने जीवन को धारण करेगा तो स्वर्गब को बनाने में एक जो है एक स्टेप और आगे बढ़ेगा इसके बाद मैंने लिखा सर्वशक्तिमान को मैं सासा पर चल रहा हूँ संसकार, स्वाध्याए, सत्संग और सर्वशक्तिमान कौन है? सर्वशक्तिमान कौन है? परमात्मा उसको हमेशा अपने साथ रखना क्योंकि हमारे सत्य और असत्य की कसोटी परमात्मा है मैं जो काम अच्छा या बुरा कर रहा हूँ हो सकता है वो बाहर वाले को पता ना लगे बाहर वाले को दिखने में लग सकता है कि बहुत अच्छा कारे कर रहा है हो सकता है मैं किसी को नमस्ते कर रहा हूँ लेकिन अंदर से उसके बरती द्वेश भाव रख रहा हूँ तो उसको कौन जज करेगा वो परमात्मा जो अंदर बैठा हुआ है अगर हम क्योंकि हम बोलते तो हमेशा है कि ईश्वर जो है मेरे साथ हमेशा है ईश्वर सरवशक्तिमान है इश्वर हमेशा मेरे अंदर विद्धिमान है पर हम गलत काम करते हुए हमेशा ये भूल जाते है कि इश्वर मेरे को देख रहा है जहालत में हम तुझको देखें न देखें मगर तु हमें हर घड़ी देखता है मगर तु हमें हर घड़ी देखता है तो वो इश्वर यदि हम ये जानलें कि अगर मेंने कुछ गलत काम किया है तो इश्वर ने उसकी एक लिस्ट बना ली है वो हमको देख रहा है तो सर्वशक्तिमान को हमेशा अपने साथ मानने से हम गलत कारियों को करने से बच सकते हैं और अपने धर्म युक्त आचरण को अपनाने का रास्ता अपना सकते हैं ठीक है? तो पहला संसकार, दुसरा स्वाध्याय, तीसरा सत्संग, चौथा सर्वशक्तिमान, और पांचवा मैंने लिखा सेवा क्योंकि जो मनुष्य है, मनुष्य का लक्षे केवल अपने उपर केंद्रित होना नहीं है वो सबकी उन्नती में अपनी उन्नती समझनी चाहिए, यह आरी समाज का नियम है तो हम जो अच्छा हम अपने माता-पिता से ग्रहन करें, आचारियों से ग्रहन करें, अपने साथियों से ग्रहन करें, उस अच्छे को यूज करके हम समाज में उन्नती कैसे ला सकते हैं, आत्मिक समाजी को शारिक उन्नती करना, समाज का कल्यान करना भी हमारा करतव है, तबी स्वार्थता पहली चीज़ होनी चाहिए कुर्वन नेवेह कर्मानी जीजी विशे छतम समा मैं अच्छे कारे तो करूं लेकिन अच्छे कारे के प्रती मेरा राग उसके प्रती फलकर रती मेरा राग नहों मैं दान तो करने की इच्छा करूं पर दान के बाद सम्मान की इच् सम्मान की इच्छा होगी और सम्मान नहीं होगा तुम्हाँ पर परिशानी भी होगी तो हमें सेवा का भाव बिना स्वार्थ के रखना है बास्तिविक सेवा वही है जहां आप और हम क्रेड़ की अपेक्षा ना रखें जहां क्रेड़ की अपेक्षा हो जाती है वो सेवा नह के बाद मैं लिखा स्वयम को पीछे रखना परिवार में परिवार जहां तीन जनरेशन हैं चार जनरेशन हैं वहां वही सक्सेस होता है जहां वो स्वयम को हर चीज में आगे नहीं रखता पहले आपकी mentality जहाँ पर रहती है जहाँ पहले मैं की mentality आती है पहले मैं खाऊं, पहले मैं पहनू पहले मैं खरीदू、 सबसे अधी खर्चा मेरे उपर हो, अगर पहले मैं आ जाएगा, तो परिवार में सबको साथ लेने की mentality नहीं रहेगी, सब लोग साथ नहीं रह पाएंगे, परिवार स्वर्ग नहीं बनेगा अगर हम स्वयम को पीछे रखते हैं, दूसरों को आगे रखते हैं, पहले आप लीजिये पहले आप चूस करिये, पहले आप खाईए, पहले आप अपना दिरने लीजिये तो मुझे लगता है कि हम अपने परिवार में भ्रात्रिभाव, सहरिदयता सहरिदयम, सामनस्यम, अविद्वेशम, क्रणोमिवा वो तब आएगा जब हम अपने से पहले दूसरों को रखेंगे उसकी इच्छा को रखेंगे तो इमानदारी हो, सहरिदयता हो समनस्यता हो तो परिवार एक परिवार स्वर्ग की जैसा बन सकता है यदि हम अपने आपकी अपनी इगो को पहले लाएंगे, तो परिवार परिवार नहीं रहेगा, ये कुछ बाते मैंने सोची थी, और दो बाते जो इन सब को इकठा कर देती हैं, परिवार के सभी सदस्यों में, प्रती दिन 10 मिनट, 15 मिनट ध्यान करने का अभ्यास बनना, क्योंकि ध्यान करने से हमारी बुद्धी पवित्रता की और अग्रसर होती है, क्योंकि हम इश्वर का चिंतन करते हैं, हम ये सोचते हैं कि प्रभू, हम अपने आपको रिमाइन कराते हैं कि प्रभू मुझे हमेशा देख रहा है, अगर मैं गलती करूँगा, तो मुझे वो इसका दंड भी मिलेगा और मैं अपने परिवार को स्वर्ग बनाने की और अग्रसर नहीं हो पाऊंगा तो प्रती दिन ध्यान का अभ्यास करना, 10 मिनट से शुरुआत करके अधिक करना और दूसरा इंट्रोस्पेक्शन करना, आत्मन रिक्षन करना, प्रती दिन अगर हम यह ठान लें, कि हम सोने से पहले, 5 मिनट, 10 मिनट 15 मिनट, आत्मन रिक्षन करेंगे कि हमने अपने परिवार के लिए अपने कर्तवियों का पालन किया के नहीं किया हमने अपने समाज के लिए अपने कर्तवियों का पालन किया के नहीं किया हमने अपने स्वयम के लिए अपने धर्म का पालन किया के नहीं किया तो ये ध्यान और ये इंट्रोस्पेक्शन यदि हम इन दोनों को अपनी जीवन में धारण करते हैं तो हमेशा यह हमें रिमाइंड कराएंगे कि भाई आज का दिन मेरा ऐसा रहा मुझे ऐसा करना चाहिए था यह गलतियां मैंने की है कल से मैं इन गलतियों को नहीं करूँगा तो यह सारे पांच सार चीज़ें अगर हैं उसको रिवाइज कर लेते हैं संसकार, स्वाध्याय, सेवा, सत्संग, सर्वशक्तिमान का स्मरण स्वयम को पीछे रखना और दिहान और आत्मन रिक्षन के द्वारा अपने आपको हमेशा करेक्ट करते रहना यह सारे वैदिक नौलेज ही है जिसको हम सिंप्लिफाई करके अपने जीवन में धारन कर सकते हैं अगर हम मंतर का बाट तो रोज करते हैं योस्मान, द्वेश्टियम, चवयम, द्विश्मा लेकिन हम जरासा भी हम से कोई डिसेगरी करे तो उसके ब्रती हमारा द्वेश्ट द्वेश्ट हो जाता है जहां पर भी मुझे सम्मान की अपेक्षा हो और सम्मान नहीं मिलता तो मेरा द्वेश्ट द्वेश्ट हो जाता है तो मंतर के अर्थ को समझ करके उसको अपने जीवन में धारन करने का प्रयास करना और आत्मन रिक्षन बारा बार बार ये कसोटिवेट करना कि मैंने जो मंत्र का अर्थ समझा था क्या वो मेरे जीवन में आया के नहीं आया क्योंकि जब तक मंत्र केवल बोलना और मंत्र को समझना उसको धारण करना तीन अलग चीज़े हैं प्रभू करे कि हम ना केवल मंत्र का उचारण करें ना केवल मंत्र का अर्थ समझें परन्तु हम मंत्रों को धारण भी करें तभी वेद का सबसत्य विद्याओं का पुस्तक तो है पर उसका सार्थक्ता तभी होगी जब उस सबसत्य विद्याओं को हम अपने जीवन में धारण कर सकें बहुत सारे मंत्रों की चर्चा की जा सकती है दो-तीन तो मैंने रेफर किये माब्राता ब्रातरम द्विक्षन की बात आती है कि भाई-भाई में द्वेश ना हो हमारा आपस में अलगाव ना हो उसका साधन तभी बनेगा जब हम पहले आप का माइंडसेट अपने जीवन में रखेंगे ऐसे ही मैंने बताया सर्देम सामनस्यम बताया मित्र से चक्षा समिक्षा महें बताया तो वेद के कई सारे मंत्रे ऐसे हैं जिनको हम ले करके यदि अपने जीवन में धारन कर पाएंगे तो हम अपने परिवार को स्वर्ग बनाने की और अग्रसर हो सकते हैं आपने मुझे समय दिया और जो मेरे दिमाग में आया परिवार के माता पिता से सीखा हुआ वो मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया है इश्वर करें हम सभी वेद मार के पथिक बने अपनी उन्नती करें परिवार की उन्नती करें समाज की उन्नती करें परिवार स्वर्ग बनेगा तबी समाज स्वर्ग बन सकता है बहुत अच्छा विशे इनों ने रखा था आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्ते